अस्सलामुअलैकुम, welcome to property update Karachi. Nazimabad number तीन में मौजूद हैं। ग्राउंड फ्लोर है, 216 का पूरा पोर्शन है और ये रेंट के लिए है। और भाई ये आप इसका लाउंज देखें, माशाल्लाह बेहतरीन लाउंज है, बड़ा लाउंज है बहुत, छतें भी बेहतरीन बनी हुई है, बिल्कुल साफ़ सुथरा फर्निश्ड है। और ये इसकी एंट्रेंस है जो आप दरवाज़ा देख रहे हैं। सामने किचन है, ओपन किचन है, अमेरिकन किचन बना हुआ है बेहतरीन किस्म का भाई। इसके बाद इधर आ जाएं, ये बेडरूम है इसका। अच्छा, ये जो खिड़की आप देख रहे हैं ये पीछे गली में खुलती है, इसलिए इसको बंद किया हुआ है अभी। और ये है भाई, इस तरफ आ जाएं वॉशरूम, ये वॉशरूम बना हुआ है, सारे टाइल लगे हुए हैं, बेहतरीन वॉशरूम है। और अच्छा जी, ये आप देख लें, इसका किचन दिखा देते हैं, किचन देख लें, कैबिनेट्स वगैरह माशाल्लाह सब ओके है बिल्कुल। अच्छा, साठ हज़ार रुपये इसका रेंट है और दो लाख एडवांस है। और ये अब आ गए हम दूसरे बेडरूम में, ये भी अटैच बात है, सही है भाई, शावर वगैरह लगा हुआ है। और ये इसका है वॉशिंग एरिया, वॉल बेसन यहाँ भी लगा हुआ है, गीज़र वगैरह का पॉइंट भी है, सब चीज़ें हैं। ऊपर अगर <clears throat> एक्स्ट्रा पानी की ज़रूरत होती है तो उसके लिए एक दो टंकियाँ भी इन्होंने ऊपर एक्स्ट्रा लगाई हुई हैं। वॉशिंग एरिया देख लिया आपने, ये दरवाज़ा पीछे गली में खुलता है। उसके बाद आ जाएं इस तरफ, ये है भाई इसका तीसरा बेडरूम, ये भी अटैच बात है, बेहतरीन वॉशरूम बने हुए हैं। अच्छा, तीन वॉशरूम में डब्ल्यू सी है और एक में कमोड है। चार बेड हैं, चार बेडरूम है, चारों में अटैच बात है। चार बेडरूम है, एक ड्राइंग रूम और एक टीवी लाउंज। छतें वगैरह सब ओके है माशाल्लाह बिल्कुल। और अब आपको दिखा देते हैं भाई ये वाला बेडरूम, सॉरी ये ड्राइंग रूम है, ये ड्राइंग रूम है। और ड्राइंग रूम की एंट्रेंस है, सेपरेट एंट्रेंस है। हवादार घर है, बड़े बड़े कमरे हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा, ये जो है ना, ये है चौथा बेडरूम, ये खिड़की आप देख लें, ये खिड़की एक और आ गई जी। और अब वॉशरूम दिखा देते हैं।
अच्छा ये वॉशरूम आ गया इसका। चार बेडरूम मैंने आपको दिखा दिए, चारों में अटैच बात है और ड्राइंग रूम भी दिखा दिया। अच्छा इधर आ जाएं, एक इसका जो है ना और वॉशिंग एरिया इन्होंने किचन के साथ पतली सी गली में बनाया हुआ है यहाँ पे। अच्छा एक दरवाज़ा भी है सामने, अभी अंधेरा है कि सामने दरवाज़ा भी है, वहाँ से एक और एंट्रेंस है। दो एंट्रेंस बिल्डिंग के कॉरिडोर्स हैं और एक जो है ना बाहर गली से है। इसके अलावा ये कमरे वगैरह सब मैंने आपको दिखा दिए। इसके अलावा भाई अगर आप अपनी कोई प्रॉपर्टी रेंट आउट करना चाहते हैं या सेल करना चाहते हैं तो उसके लिए भी हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। और बाकी रेंट पे या सेल पे हमारे पास जो भी फ्लैट्स आते हैं तो हम अपने चैनल पे अपलोड कर देते हैं। जज़ाकल्लाह फॉर वॉचिंग, बहुत शुक्रिया।